हेलो प्यारे बच्चों, नमस्कार सभी को, स्वागत है आप सभी का आपके प्यारे से channel science and fun nine tenth पर, जहां टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। जी हाँ, application of trigonometry थंबनेल में देख लिया होगा आप लोगों ने। धमाकेदार चैप्टर है, इंटरेस्टिंग चैप्टर है, केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन बनते हैं। लेकिन एक सवाल हमारे दिमाग में आ रहा है कि क्या सर हम लोग बिना trigonometry पढ़े application of trigonometry पढ़ सकते हैं? Answer is yes, answer is hundred one percent आप पढ़ सकते हो। आपको trigonometry उस, उस इंटेंसिटी से नहीं यहां पर लगती जो आपको वहां पर एट चैप्टर में सिखाई जाती है। 8.4 तो बिल्कुल भी नहीं लगेगी। क्या लगेगी? पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, साइन थीटा का रेशियो किसके साथ होता है ये पता होगा, पता होना चाहिए। और एक टेबल पता होनी चाहिए कि भैया टेबल क्या होती है, कुछ basic angle of elevation, depression और कुछ भी नहीं। ये चैप्टर के अंदर कंटेंट नॉलेज जो है वो बहुत ही माइन्यूट है, एक एक स्लाइड में सब कुछ आ जाएगा, बस वो आता होगा तो पूरा चैप्टर पढ़ पाओगे। चैप्टर के लिए जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है वो है क्रिएटिविटी। चैप्टर के लिए है सोच, चैप्टर के लिए अंग्रेजी को हिंदी में कन्वर्ट करना और फिगर बना देना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा मेहनत यहीं करेंगे। क्वेश्चन मैं कह रहा हूं चुम्मेश्वरी क्वेश्चन लेकर आया हूं तुम्हारे लिए, ऐसे क्वेश्चन जो एनसीईआरटी के तो है ही हैं। देखो एनसीईआरटी तो भगवान मान के चलनी है, एग्जाम्पलर के क्वेश्चन लाया हूं, पास्ट ईयर्स क्वेश्चंस लेकर आया हूं जो एक्सपेक्टेड है, जो आए हैं या जो आ सकते हैं। लेक्चर बड़ा धमाकेदार होने वाला है, आखिरी तक बने रहना। आपको ये पहले अपने दिमाग से निकालना पड़ेगा कि मुझे ट्रिगो नहीं आता तो मुझे एप्लीकेशन नहीं आएगा। आएगा, मैं कह रहा हूं आएगा। गिव मी जस्ट ये वाला लेक्चर देख लो, उसके बाद आपकी सोच बदल दूंगा मैं। और बताओ, ठीक है जी। तो हमारे टाइम पर ना इस चैप्टर का नाम application of trigonometry नहीं होता था, होता था हाइट्स एंड डिस्टेंस। आप देख रहे हो मैं पीछे एक वो लेकर आया हूं, हाइट एंड डिस्टेंस होता था, ठीक है जी। हम लोग कहते हैं कि trigonometry का डेली यूज नहीं हो सकता, होता है, होता है। बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स को बनाने में, बड़े बड़े फ्लाईओवर्स को बनाने में इसका इस्तेमाल होता है, समझो, ठीक है ना। हम उस पर नहीं जाएंगे क्योंकि अभी हमारे पेपर नज़दीक हैं, कभी फुर्सत होगी तो बिल्कुल डिटेल में बताऊंगा कि कैसे एक पहाड़ की हाइट नापी जा सकती है, यस, बिना इंची टेप के, यस। तो वो कैसे होगा बताऊंगा, बिल्कुल बताऊंगा, इस चैनल के साथ बने रहिए। और यहां पर जो मैं कंटेंट लेकर आ रहा हूं बच्चों, वो ऑब्वियसली बात है एक रिकॉर्डेड कंटेंट है, इसी का ही लाइव पढ़ना हो तो science and fun बदलाव बैच जो है वहां पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी आ सकता है, पढ़ सकता है, समझ सकता है, असाइनमेंट कर सकता है, टेस्ट दे सकता है हर संडे को आकर। तो बहुत बेहतरीन आपके लिए कंटेंट वहां भी अवेलेबल है, यहाँ रिकॉर्डेड है, वहां पर लाइव रहेगा, ठीक है जी। हर रोज पूरा टाइम टेबल है, ऑफलाइन के साथ जाता है लाइव वो, तो एनवायरनमेंट अलग ही किस्म का है भैया, ठीक है जी। चलिए तो फंडास क्लियर करते हैं। हाइट्स एंड डिस्टेंस। एक राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है? एक राइट एंगल ट्रायंगल वो होता है जिसके अंदर एक एंगल 90 डिग्री का होता है। ये होती है हमारी हाइपोटेन्यूज, ये होती है हमारी हाइपोटेन्यूज। अब बेस कौन सा होता है और हाइट कौन सी होती है ये डिपेंड करता है कहां पर आप खड़े हो। अगर आपका ये वाला एंगल थीटा है तो इसके सामने वाली साइड परपेंडिकुलर होती है, ठीक है जी। और अगर आप यहां पर खड़े हो तो ये परपेंडिकुलर होगी। तो ये क्या हो गई बेटा आपकी बेस इस एंगल के लिए। तो side opposite to given angle, to given angle is perpendicular, ये याद रखना। ये ऐसा मूल मंत्र है, जाप कर लेना इसका। एंगल के सामने वाली साइड परपेंडिकुलर होती है, एंगल के सामने वाली साइड परपेंडिकुलर होती है। आप भी बोलो एंगल के सामने वाली साइड परपेंडिकुलर होती है, ठीक है जी। फिर आपको एक रूल याद करना है, अगर आपसे कोई पूछे कि व्हाट इज साइन थीटा, तो आपको छूटते ही जवाब देना है भैया sine theta is the ratio of perpendicular and hypotenuse. What is cos theta? Cos theta is the trigonometric ratio. Trigonometry में यूज होती है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो। रेशियो मतलब दो चीजों को डिवाइड करके। कॉस थीटा होता है बेस और हाइपोटेन्यूज को डिवाइड करके जो चीज आती है। ऐसी टैन होता है परपेंडिकुलर और बेस को। कॉसेक, सेक, कॉट, ये सब आपको पता होगा। इनकी वैल्यूज, ये किन का रेशियो होता है याद करने के लिए ट्रिक्स आपको पता ही होंगी, बड़ी वायरल है। कहते हैं जी पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले। S stands for, S stands for sine theta, P by H. C stands for cos theta, B by H. T stands for tan theta, P by B. Sine का उल्टा होता है कॉसेक, कॉसेक हो गया उल्टा H by P, सेक होता है H by B, cot होता है B by P, उल्टा होता है, ठीक है जी। तो ये सारी चीजें आपको याद होनी चाहिए, दिस इज अ ट्रिक। अब पंडित बद्री हर हर बोले सोना चांदी तोले पसंद नहीं आ रहा तो एक और बता देता हूं, पापा बीड़ी पियोगे? हाँ हाँ बेटा, बहुत सारे हैं, ठीक है ना। पापा बीड़ी पियोगे? हाँ हाँ बेटा, ये भी है, ठीक है ना। अपने अपना स्टाइल है, कैसे मर्जी कर लो। तो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले, इससे सब कुछ हो जाता है। साइन का पी बाई एच, कॉस का बी बाई एच, टेन का पी बाई बी, साइन का अपोजिट कॉसेक, कॉस का अपोजिट सेक और टेन का अपोजिट कॉट हो जाता है। तो एक चीज तो आपकी ये क्लियर हो गई। हमको फिगर में सबसे पहले ये ढूंढना पड़ेगा कि किसका रिलेशन क्या है, और बहुत आसान है ढूंढना, कोई मुश्किल नहीं है, जस्ट वेट एंड वॉच। इसके बाद दो बातें आती है बच्चों, एक होती है angle of elevation, angle of elevation, and दूसरा आता है बच्चों angle of depression.
Angle of depression. अब बात समझना मेरी, ये होती है बेटा हमारी ray of sight, this is ray of sight. अगर आपकी आँख रे ऑफ साइट से ऊपर देखेगी, this is the normal ray, you can say that. अगर आप यहाँ से ऊपर देखते हो तो यानी एंगल ऑफ एलिवेशन बनेगा। ये जो एंगल बन रहा है ना इनके बीच में, जो रे ऑफ साइट और नॉर्मल रे के बीच में जो एंगल बनेगा उसको आप एंगल ऑफ एलिवेशन कहते हो। ठीक है जी। मान लो ये पर्सनैलिटी खड़ी हुई है, इसका ये है नॉर्मल रे, आप ऊपर किसी को एक ऑब्जेक्ट को देख रहे हो, मान लो एक क्लाउड को देख रहे हो, तो जो ये थीटा बनेगा this is angle of elevation, this is normal ray and this is ray of sight, this is ray of sight जो आप देख रहे हो। ठीक है जी। उल्टा भी हो सकता है, आप यहाँ खड़े हो, आप नीचे पड़े हुए किसी पत्थर को देख रहे हो, एक स्टोन है यहाँ पर, तो this is your normal ray and you are looking at this, तो जो ये बनेगा theta, this is angle of depression, यह है आपकी ray of sight, ray of sight. ये समझने वाली बात है हमें। ये है हमारा नॉर्मल, अगर हम नीचे देखेंगे किसी ऑब्जेक्ट को तो जो ये एंगल बनेगा रे ऑफ साइट और नॉर्मल रे के बीच में, उसको आप बोलोगे एंगल ऑफ डिप्रेशन। अब ये थीटा होता है तो बाय डिफॉल्ट ये भी थीटा हो जाता है corresponding, sorry alternate interior angle की मदद से। बात समझ में आ गई? ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल की मदद से। क्लियर हो गया, ये सारे फंडास क्लियर हो गए। एंगल ऑफ डिप्रेशन भी आ गया और एंगल ऑफ एलिवेशन भी आ गया। नीचे से ऊपर देखोगे तो एंगल ऑफ एलिवेशन, ऊपर से नीचे देखोगे तो एंगल ऑफ डिप्रेशन। अच्छा, अब दो बातें और सुनना। आप एक बिल्डिंग के सामने खड़े हो या आप अपने घर की ना टॉप देख लो, वो कॉर्नर वाला एज देख लो। मान लो यहाँ से उस बिल्डिंग के उस कॉर्नर पर जो एंगल बन रहा है वो बन रहा है थर्टी डिग्री। ठीक है जी। आप आगे बढ़े, आप जितना आगे बढ़ोगे आपको गर्दन और उठानी पड़ेगी, तो एंगल बनेगा आपका सिक्सटी डिग्री, बढ़ जाएगा। जितना हम ऑब्जेक्ट के क्लोज आएँगे तो एंगल ऑफ एलिवेशन बढ़ जाता है, जितना दूर जाएँगे एंगल ऑफ एलिवेशन कम हो जाता है। ये ध्यान रखना। ठीक है जी, बात समझ गए? हाँ या ना? जितना आप पास आओगे एंगल ऑफ एलिवेशन बढ़ जाएगा, जितना दूर जाओगे एंगल ऑफ एलिवेशन कम हो जाएगा। ओके डन है। चलो, इसके अलावा पंडित बदीप साहब हर हर बोले सोना चांदी तोले हो गया, एलिवेशन हो गया, डिप्रेशन हो गया। इसके अलावा जो आपको चीज चाहिए वो है ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल। ये टेबल आपको ट्रिगो में पढ़ी थी, आपने चैप्टर एट में पढ़ी थी। These are some specific angle zero, thirty, forty five, sixty और नाइनटी। इन सब की वैल्यूज आपको आनी चाहिए। जैसे साइन थर्टी की वैल्यू वन बाय टू होती है, साइन फोर्टी फाइव की वन बाय टू। जनरली जो लगेगी ना वो टेन लगेगी। इस चैप्टर में जो लगती है मैं आपको बता दूँ, इस चैप्टर में जो लगेगी वो लगेगी टेन, कलर चेंज कर लेते हैं, एक लगेगी टेन, कॉस और साइन। सबसे ज्यादा मोस्टली यही लगेगी, सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली टैन है, क्योंकि हमारा चैप्टर का नाम है heights and distance, heights and distance, not hypotenuse. Hypotenuse एक लेंथ होती है, ये सबसे ज्यादा इस्तेमाल होती है क्योंकि इसका रेशियो होता है परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, इसके अंदर हाइपोटेन्यूज इन्वॉल्व नहीं होती। लेकिन ऐसा नहीं हाइपोटेन्यूज इन्वॉल्व होगी ही नहीं कभी। मान लो अगर 100 क्वेश्चन है तो सिर्फ 10 से लेकर 15 क्वेश्चन में साइन थीटा कॉस थीटा का इस्तेमाल होता है। मेरे आज 15-16 क्वेश्चन में 3 से लेकर 4 में मैंने किया है, ठीक है ना। लेकिन tan is most mostly used trigonometric ratio, तो इसकी तो भूलना नहीं है, बाकी इनके तो याद। इनको बनाने की एक ट्रिक भी होती है, कभी एक वक्त आएगा वो भी बताऊंगा, जब ट्रिगो पढ़ाऊंगा, इसका अगला चैप्टर वही लूंगा तो आपको वहां पे मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है ना। ओके डन है, चलें आगे। चलो अब मैं आपको बताऊं, आपका जो मेन फोकस होना चाहिए, जो आपका मेन फोकस होना चाहिए वो क्वेश्चन की रीडिंग पर और उसको कन्वर्ट करना है आपने फिगर पे, ठीक है। जिस बच्चे ने क्वेश्चन को रीड करके फिगर में कन्वर्ट कर लिया वो राजा है, ठीक है। The circus artist is climbing a 20 metre long rope which is tightly stretched and tied from the top of a vertical pole to the ground. एक वर्टिकल पोल है टू द ग्राउंड, एक सर्कस आर्टिस्ट ने एक रोप बांधी हुई है यहां पर। A circus artist is climbing a 20 metre long rope. ये कितनी है बेटा? 20 मीटर लॉन्ग रोप है, which is tightly stretched and tied from the top of the vertical pole to the ground. Vertical pole है। Find the height of the pole if the angle made by the rope with the ground level is 30. Rope और ग्राउंड लेवल के बीच में जो एंगल बन रहा है वो 30 है। आपको ये हाइट निकालनी है, ए बी सी, आपको निकालनी है हाइट ऑफ पोल, ठीक है जी। तो this is a very basic figure, this is 90 degree, very basic figure. पहला क्वेश्चन इतना ही आसान रखना, पेपर में नहीं आते ऐसे क्वेश्चन, लेकिन सम-, समझने के लिए ये करना पड़ेगा। अब आती है प्रेजेंटेशन की बारी। पेपर में जब भी क्वेश्चन आएगा, वन मार्कर को छोड़कर जब भी क्वेश्चन आएगा आपको प्रेजेंट करना है, फिगर बनानी है। हमारे सीबीएसई में तो एक क्वेश्चन ऐसे सिर्फ फिगर बना दो, वन मार्क्स आपके, फिगर अच्छी सी लेबल्ड होनी चाहिए। अब जब भी आपके पास एक नंबर से ऊपर का क्वेश्चन आएगा तो आपने फिगर को डिमॉन्स्ट्रेट भी करना है। जैसे हम लेट करेंगे, लेट जो हाइट ऑफ पोल होगा बी ऑफ एच मीटर हो गया, ठीक है जी, B of H metre, okay. तो जो मतलब जो भी चीज आप लेट करोगे, मतलब जो भी जैसे एच लिए, एक्स लेंगे, वाई लेंगे, तो ये आपको लेट कर लेना है। स्टेटमेंट जरूरी है, मैं आपको ये बताऊंगा। आज मेरा ध्यान, देखो स्टेटमेंट हर कोई बच्चा लिख लेता है, आज मेरा ध्यान सिर्फ कॉन्सेप्ट पर होगा, ये ध्यान रखना। चलो अब आप देखो, आपको निकालना ये है और दिया हुआ ये है। एंगल के सामने वाली साइड क्या होती है बच्चों, जल्दी बता दो फटाफट। एंगल के सामने वाली साइड होती है परपेंडिकुलर। ये क्या होती है? परपेंडिकुलर। किस एंगल के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं? ऐसा से। और ये होती है बेटा आपकी हाइपोटेन्यूज।
हाँ या ना? तो परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज के बीच में रिश्ता किसका होता है? P बाय एच होता है साइन का। बिल्कुल सही बात, किसका होता है? साइन का। लिख लिया करो साइन में, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले। तो साइन का रिश्ता क्या आ गया? पी और एच का, ठीक है ना। तो देखो साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू आ गई ए बी अपॉन में ए सी की, ये होता है बेटा one by two. A B कितना है बेटा? एच, और ये कितना है आपका? ट्वेंटी, कितना है? ट्वेंटी, ये कट जाएगा। तो हाइट ऑफ पोल कितनी आ गई बेटा? Ten metre. Therefore height of pole is equals to ten metres. Height of pole कितनी आ गई? दस मीटर। इतना ही सिंपल सा गेम था, ठीक है जी, बात समझ में आ गई है, क्लियर है। तो सबसे पहला काम फिगर है, स्टेटमेंट लिखना, बॉडी ऑफ द क्वेश्चन जहां पे कैलकुलेशन करोगे, और लास्ट में स्टेटमेंट फिर लिखोगे। गॉट इट? आगे देखो, a tree breaks down, very important question, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं सारी चौकस क्वेश्चन लाया हूं भैया, चिंता वाली बात नहीं है। कह रहे a tree breaks down due to storm and the broken part of the tree. देखो एक पेड़ था जमीन पर, एक आंधी आई, तूफान आया, वो पेड़ टूट गया, इस तरीके से टूटा। And the broken part bend so that the top of the tree touches the ground. यहां से टूटा, ये ऊपर वाला हिस्सा यहां पर आकर गिर गया। सिंपल सी बात है कि अगर ये वाला हिस्सा हमारा एच होगा तो ये वाला हिस्सा भी हमारा एच ही होगा, ठीक है जी। ऊपर वाला हिस्सा ये था पेड़, ये टूट गया और ऐसे गिर गया, ठीक है जी। ये अगर एच है तो ये भी कितना होगा? एच। ये एक्स हो गया, इसको कुछ भी ले लो, एक्स ले लो, ठीक है जी। आगे देखते हैं, ग्राउंड के साथ इसका टॉप कितना एंगल बना रहा है बेटा? थर्टी डिग्री का। आराम आराम से पढ़ते रहो, फिगर बनाते रहो। The distance between the foot of the tree to the point where it touches the ground is eight metre. तो ये आपको दे रखा है बेटा आठ मीटर का। उसका टॉप जहां पर ग्राउंड को छुआ उसका फुट जो है वो कितना मीटर का है? आठ मीटर का। आपको क्या निकालना है बेटा? हाइट ऑफ द ट्री, ठीक है जी। आप मुझे बताओ, लेट करो हाइट ऑफ ट्री क्या होगी बेटा? हाइट ऑफ ट्री क्या होगी? वो हो गई बेटा एच प्लस एक्स मीटर्स, हाँ या ना? पूरा पेड़ जो है वो एच प्लस एक्स है कि नहीं है, ध्यान रखना है बस। ओके आओ देखो, अब यहां पर हम क्या लगाएंगे। देखो यह ये है हमारा बेस, एंगल के सामने वाली साइड परपेंडिकुलर होती है। मैं भी स्टार्टिंग में आपकी बहुत मदद करूंगा। एंगल के सामने वाली साइड परपेंडिकुलर हो गई, ये बेस हो गई और ये हाइपोटेन्यूज हो गया। अगर मुझे पहले एक्स, देखो बेस गिवन है, परपेंडिकुलर भी निकालना है और हाइपोटेन्यूज भी निकालना है, तो दो बारी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो लगेगा। तो पहले मैं लगा रहा हूं साइन थर्टी, वो होता है, अच्छा साइन तो मैं लगा ही नहीं सकता बेटा, चेक कर लो, साइन तो मैं लगा ही नहीं सकता क्योंकि साइन कैसे लगेगा, साइन लगेगा परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेन्यूज, ना परपेंडिकुलर पता है ना हाइपोटेन्यूज, तो बेस इन्वॉल्व करना है। तो मैं यहाँ पे लगा सकता हूँ कॉस थर्टी। कॉस थर्टी क्या होता है बेटा, बेस अपॉन में हाइपोटेन्यूज, बेस अपॉन में हाइपोटेन्यूज कितनी है, एच है। बात समझ में आ गई। कॉस थर्टी की वैल्यू कितनी होती है बेटा, root three by two, eight by H, तो एच की वैल्यू आ गई sixteen by root three, H की वैल्यू आ गई सिक्सटीन बाई रूट थ्री। बात समझ में आ गई, क्लियर, ओके। अब मुझे निकालना है एक्स, क्या निकालना है, एक्स। तो यहां पर हम लगा सकते हैं बेटा tan thirty degree, perpendicular upon में बेस, परपेंडिकुलर अपॉन में base, one by root three. Base कितना है बेटा, आठ था, सॉरी बेस कितना है बच्चों, आठ, तो एक्स बाय एट, तो एक्स की वैल्यू आ गई बेटा एट बाय रूट थ्री। आगे की नहीं आ गई। एक ही ट्रायंगल में दो बारी काम किया, एक में लगाया कॉस, कॉस से क्या आ गया हाइपोटेन्यूज, फिर लगाया टेन, टेन से आ गया हमारा परपेंडिकुलर। अब मुझे निकालना क्या है बेटा, हाइट ऑफ ट्री, वो कैसे आएगी, h plus x, h plus x, twenty four root three, ये आया बेटा। रैशनलाइज करना जरूरी है, स्टैंडर्ड फॉर्म में छोड़ना जरूरी है। ये आंसर आ जाएगा बेटा एट रूट थ्री मीटर। तो जो पेड़ की हाइट होगी हमारी वो कितनी होगी, एट रूट थ्री मीटर्स। बात समझ में आ गई है, चले आगे। चलो फिगर इज इंपॉर्टेंट बेटा, ठीक है ना। अभी तक आप जो भी बात कर रहे थे वो सिंगल फिगर पे कर रहे थे, एक ही ट्रायंगल बन रहा था। अब हम चलेंगे मल्टीपल ट्रायंगल्स पे, ठीक है जी। A 1.5 meter tall boy is standing at some distance from a 30 meter tall building. ठीक है जी, 30 मीटर टॉल बिल्डिंग। एक डेढ़ मीटर का देखो ये ग्राउंड हो गया, 1.5 मीटर टॉल बॉय है और वो एक 30 मीटर टॉल बिल्डिंग के सामने खड़ा है, ठीक है बेटा। The angle of elevation from his eyes to the top of the building increases from 30 to 60 as he walks toward the building. बताया ना, जितना जितना बिल्डिंग के पास जाते रहोगे आपका मुंडी ऊपर होती रहेगी और एंगल ऑफ एलिवेशन बढ़ता रहेगा। इधर आए बेटा, ठीक है जी, थोड़ा सा और आगे गए तो एंगल ऑफ एलिवेशन बढ़ गया। पहले एंगल ऑफ एलिवेशन, ये है रे ऑफ, ये है नॉर्मल रे, ये है रे ऑफ साइट, पहले था 30 डिग्री, अब हो गया बेटा पास आते ही 60 डिग्री।
आपको बताना है कि वो कितना आगे बढ़ा, आपको बताना है वो कितना आगे बढ़ा। तो समझ लो ये 1.5 है बच्चों, तो ये भी कितना होगा 1.5, ये भी कितना होगा बेटा 1.5। तो कॉमन सेंस लगाओ, ये कितना होगा 28.5 होगा। फिगर क्रिस्प होनी चाहिए, मजा मजा आ जाए मैडम को कि यार बच्चे ने कुछ बनाया है, ड्रॉ किया है। स्केल पेंसिल का इस्तेमाल करो, मजा आता है। फिर मान लेते हैं कि उसने x मीटर वॉक किया, तो ये भी x ही हो जाएगा बेटा। देखो हमें ना ट्रिग्नोमेट्री राइट एंगल ट्रायंगल पे ऑपरेट करनी है, हम बिना राइट एंगल ट्रायंगल के ट्रिग्नोमेट्री ऑपरेट नहीं कर सकते। ये आ जाएगा y, ये भी आ जाएगा बेटा हमारा y। बात समझ में आ गई? ये x हो गया, इसको हमने y ले लिया, लेट किया है, वो कर लोगे आप। अब अगर हम बात करें कि हमें किन ट्रायंगल्स पे वर्क करना है, ए बी सी डी, मानते हो हमें किन ट्रायंगल पे वर्क करना है, ए बी सी। क्या इस ट्रायंगल पे काम कर पाओगे आप ए सी डी पर? फटाफट बताओ कमेंट सेक्शन में। देखो आपको तीन ट्रायंगल नजर आ रहे हैं प्यारे बच्चों, एक आ रहा है ए बी सी, एक आ रहा है ए सी डी और एक आ रहा है ए बी डी। तो क्या आप इस छोटे से ट्रायंगल में काम कर पाओगे? आंसर is no, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री जब भी लगेगी वो राइट एंगल ट्रायंगल पे लगेगी। तो भैया एक राइट एंगल ट्रायंगल तो ये है ए बी सी और एक है ए बी डी, तो इन दोनों पर आपको काम करना पड़ेगा। मेरी हिदायत हमेशा ये रहती है कि छोटे से शुरू कर लो। चलो सबसे पहले काम किस पे करेंगे? इन ट्रायंगल ए बी सी पर। ए बी सी पर ये एंगल है, सामने वाली साइड भी पता है, बेस निकल जाएगा यहां से, तो ये परपेंडिकुलर है और ये क्या है प्यारे बच्चों, बेस है। तो क्या लगाएंगे यहां पर, जल्दी से बता दो, यहां पर क्या लगेगा? परपेंडिकुलर अपॉन में बेस क्या होता है? टेन, टेन सिक्सटी। पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले। इसी चीज का आपने बस ज्ञान रखना है। अब टेन सिक्सटी की वैल्यू, जैसे अब देखो ना ये टेबल से निकाल रहा हूं ना, कॉस सिक्सटी की वैल्यू टेबल से निकाली, यहां पर टेबल से। ऐसे टेन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है बच्चों? Under root three. Twenty eight point five by y, y क्या आ गया? ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव अपॉन में under root three, root three से इंटू रूट थ्री से divide, twenty eight point five root three upon में थ्री आ गया, ये कट जाएगा, कितना आ गया बेटा? Nine point five under root three. ठीक है जी, ये y की वैल्यू आ गई, जबकि मुझे y चाहिए नहीं, लेकिन बिना y के x निकलेगा भी नहीं, हमें तो निकालना है ना कितना वॉक किया। अच्छा जी, नाउ इन ट्रायंगल कौन से, A B D, A B D triangle पे काम करो, क्या आएगा बेटा? टेन थर्टी डिग्री क्या होता है? ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव अपॉन में x प्लस वाई, अपॉन में x प्लस वाई। बात समझ में आ गई? टेन थर्टी की वैल्यू क्या होती है? One by root three, twenty eight point five, x पता नहीं ये कितना है, nine point five root three, ठीक है जी, हमने क्या किया बेटा, y की वैल्यू इंपोर्ट कर दी है इधर, अब x की आ जाएगी। तो सहारे का सहारा बनेगा, सहारे का क्या बनेगा, सहारा बनेगा कि किस एक वैल्यू से दूसरी वैल्यू निकलेगी। Cross multiply, x plus nine point five root three is equals to twenty eight point five root three. Cross multiply किया बेटा, ये वहाँ जाके माइनस हो जाएगा, x की वैल्यू क्या आ जाएगी nineteen root three. Therefore he walked, कितना वॉक किया होगा, नाइनटीन रूट थ्री मीटर्स। कितना वॉक किया होगा, नाइनटीन रूट थ्री मीटर्स। बात समझ में आ गई है, क्लियर है, डन है, समझ में आ गया बिग पिक्चर, ओके। तो ये काफी इंपॉर्टेंट, मैं धीरे धीरे एलिवेट कर रहा हूं टॉपिक को। और देखो, from a point on the ground the angle of elevation of the bottom and the top of a transmission tower fixed at a top metre high building, top of twenty metre high building. ये एक बीस मीटर की बिल्डिंग है, इसके ऊपर एक ट्रांसमिशन टावर है, वो लगे होते हैं ना एयरटेल का टावर, वोडाफोन का टावर, घरों के ऊपर, बिल्डिंग्स के ऊपर, ठीक है जी। तो from the point on the ground, इसके बॉटम पर और इसके टॉप पर एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है कितना बेटा, 45 एंड 60। तो बॉटम पे बन रहा होगा 45 और ऊपर बन रहा होगा बेटा आपका 60, ठीक है जी। You need to find the height of the tower, आपको ये निकालनी है। तो बेटा फिगर समझनी है, बस फिगर आ जाएगी तो काम ओके ही है। A B C D, got it है, हाँ या ना, बोलो, क्लियर। अच्छा, अब ये चीज मिसिंग है, इसको भी निकाल लेंगे। पूछा नहीं हुआ, मैंने बताया ना, साथ को साथ मिलेगा, जब तक ये नहीं निकलेगा पूरा नहीं निकलेगा। आओ जी देखेंगे क्या है। छोटू ट्रायंगल पे काम करेंगे पहले हम। In triangle B C D, in triangle B C D tan 45। देखो बेटा tan ही क्यों, ये समझना जरूरी है। ये है परपेंडिकुलर, ये है बेस। रिश्ता, ये रिश्ता क्या कहलाता है, ये रिश्ता क्या कहलाता है, परपेंडिकुलर और बेस का रिश्ता tan कहलाता है, ठीक है ना। ये देखो परपेंडिकुलर और बेस, tan 45 कितना है, 20 by x, 20 by x. Tan 45 की वैल्यू बोलेंगे 1। देखो भैया टेबल बनाने का ट्रिक भी है अपने पास, लेकिन जो याद करने में मजा है ना वो नहीं। अब देखो tan 45 की वैल्यू के लिए टेबल थोड़ा ना बनाएंगे हम, याद करो उसको। यह आया बेटा 20 बाय एक्स, तो x की वैल्यू कितनी आ गई 20। अच्छा जी, अब इन ट्रायंगल बात करेंगे A C D, A C D, okay बेटा कौन सा एंगल लग रहा है बेटा, tan 60। देखो फिर tan क्यों लगा, क्योंकि हमें परपेंडिकुलर अपॉन में बेस का रिश्ता चाहिए, हाइपोटेन्यूज का कोई रोल ही नहीं है ना इधर। परपेंडिकुलर कितना बेटा h प्लस ट्वेंटी और बेस कितना है बेटा हमारा x, ये कितना है अंडर रूट थ्री।
ये कितना है 20, ये आया बच्चों 20 रूट थ्री, एच प्लस 20 इधर आ जाएगा, 20 root three minus 20 equals to H, 20 common, root three minus one is equals to H आ गया। तो हाइट ऑफ ट्रांसमिशन टावर क्या हो गई बेटा हमारी, हाइट ऑफ ट्रांसमिशन टावर क्या हो गई, 20 रूट थ्री माइनस वन मीटर्स। तो क्या सर ये वाला आंसर छोड़ना ठीक रहेगा या रूट थ्री की वैल्यू डालनी है? दो ऑप्शन है। अगर क्वेश्चन बोलेगा रूट थ्री की वैल्यू फलाना है ढिमकाना है तो रूट थ्री की वैल्यू यूज कर लेना। अगर क्वेश्चन बोलता है कि साइलेंट है, जैसे यहाँ पे कुछ नहीं है, तो यहाँ भी छोड़ सकते हो। बहुत ज्यादा मन कर रहा है तो रूट थ्री की वैल्यू डालना। लेकिन जब भी रूट थ्री की वैल्यू डालोगे तो 1.73 नहीं डालोगे, 1.732 डालोगे, रूट टू की डालोगे 1.414 डालोगे, ये ध्यान रखना। ठीक है बच्चों, इंपॉर्टेंट पॉइंट। चलिए आगे बढ़ेंगे, फिगर पे focus. The angle of elevation of the top of the building from the foot of the tower is 30 degree and the angle of elevation of the top of the tower from the foot of the building is 60 degree. आप मैं 5 तक गिनूंगा, आपको ये बताना है कौन बड़ा है, बिल्डिंग बड़ी है या टावर। आराम से पढ़ो, 1 2 3 4 5। तो देखते हैं कौन बड़ा है, आप कमेंट करते जाइए, अभी पता चल जाएगा आपको। The angle of elevation of the top of the building from the foot of the tower is 30 degree. तो इसके फुट से इसके टॉप पर, इसके फुट से इसके टॉप पर, टावर के फुट से बिल्डिंग के टॉप पर एंगल बना है 30 डिग्री, बिल्डिंग के फुट से टावर के टॉप पर एंगल बना है 60 डिग्री। बेटा जिसके टॉप पर एंगल ज्यादा बनेगा वो बड़ा होगा। ये है हमारा टावर और ये है बेटा हमारी बिल्डिंग। तो जिन जिन बच्चों ने बिल्डिंग जवाब दिया था तो वो गलत थे, टावर वाले बच्चे सही थे। ठीक है जी, अब समझ में आ गया कारण क्या है, और जिन्होंने तुक्का मारा था उनको भी समझ में आ गया कारण क्या है। छोटे पर एंगल, ऑब्वियस बात है यार, ये एक पॉइंट यहाँ है, एक पॉइंट मान लेते हैं, ये, ये एक पॉइंट है मेरे सामने, ये रहा, और एक पॉइंट है ये, तो यहाँ पर एंगल ऑफ एलिवेशन कम बनेगा ना, यहाँ पर एंगल ऑफ एलिवेशन ज्यादा बनेगा। तो ऊंची चीजों का एंगल ऑफ एलिवेशन ज्यादा होता है। अब बुर्ज खलीफा को यूं देखोगे हालत खराब हो जाएगी। चलो अब ये कह रहे हैं द टावर इज 50 मीटर है, ये 50 मीटर है, आपको ये बताना है। ठीक है बेटा, और ये तो हमें पता है तो दहेज में आया है, ये तो एक्स करना ही पड़ेगा। ए बी सी डी, सात का सात बनाना है। पहले छोटे ट्रायंगल में ले लो या बड़े ट्रायंगल में ले लो, कहीं भी ले लो, वो आपकी इच्छा होती है। मेरी हिदायत होती है छोटे में भी कर सकते हैं, कहीं भी कर लो, कोई दिक्कत नहीं होती। In triangle A B C करना दोनों पे पड़ेगा, बच नहीं सकते आप। In triangle A B C क्या लगाया बेटा, टेन थर्टी। क्यों लगाया टेन थर्टी? परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, एच अपॉन में एक्स, वन बाई रूट थ्री, एच अपॉन में एक्स, Root three h is equals to आ गया एक्स, यही आया बेटा, ठीक है जी। बड़े वाले की बात करो, क्या कह रहा है, टैन सिक्सटी कितना है बेटा, fifty by fifty by x आया, ये कितना है बेटा, root three fifty by x, ठीक है जी। तो x की वैल्यू आ गई fifty by root three, x की वैल्यू यहां पर डाल दें बेटा, क्या है, root three h fifty by root three, root three फिर नीचे चला जाएगा, तो h कितना आ जाएगा बेटा, फिफ्टी बाई थ्री, तो हाइट आ गई बेटा sixteen point six seven metres. क्या आ गई, sixteen point six seven metres हमारी हाइट ऑफ क्या आ गई, टावर, बिल्डिंग। अब आपको समझ में आ चुका है कि कौन सी चीज अगर ऊंची हो तो क्या होता है, जितनी ऊंची चीज होगी एंगल ऑफ एलिवेशन उतना ही ज्यादा बनेगा, जितनी नीची चीज होगी एंगल ऑफ एलिवेशन उतना ही कम बनेगा। सर एंगल ऑफ डिप्रेशन कब आएगा सर? अभी आएगा, चिंता मत करो। चलो जी, क्या कह रहे हैं, टू पोल्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारी एनसीईआरटी का, धमाकेदार question. Two poles of equal heights are standing opposite each other on the either side of the road. ये एक रोड ले लो, दो पोल्स हैं जिनकी हाइट सेम है, पोल वो स्ट्रीट लाइट नहीं होती, वही वाले पोल ले लो, ठीक है जी। Which is 80 metre wide, जो रोड है वो 80 मीटर वाइड है, बहुत ही बढ़िया। क्या कह रहे हैं, from the point between them on the road the angle of elevation of the top of the pole are 60 and 30। Between का मतलब बीच में नहीं होता, बिटवीन का मतलब कहीं भी हो सकता है। यहां से ऊपर, यहां से ऊपर एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहे हैं, ठीक है जी, एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहे हैं। अब आपको बताना है, तीन तक काउंट करूंगा, आपको बताना है यहां पर ये वाला ये 60 होगा या 30। तीन तक काउंट कर रहा हूं, one two three, answer is 60। अभी अभी बताया था जितना पास होगा उतना एंगल ज्यादा, जितना दूर होगा एंगल कम। बात समझ में आ गई? आपको हाइट ऑफ पोल निकालनी है, ठीक है जी। ये अगर मैं x लेता हूं प्यारे बच्चों तो ये कितना होता है बेटा, 80 माइनस एक्स होता है कि नहीं होता? ये कितना होता है, 80 माइनस एक्स, हाँ या ना? क्लियर है? चलो इस ट्रायंगल पे काम कर लेंगे, नाम दे देता हूं A B C D E. छोटे ट्रायंगल में इन ट्रायंगल ए बी सी क्या लगेगा बेटा, tan 60 h by x root three x is equals to h. Tan क्यों लगाया, हाइपोटेनस का कोई काम नहीं है। इन ट्रायंगल कौन सा बेटा, E D C, E D C क्या लगाएंगे, tan 30। Tan 30 क्या हो गया, एच अपॉन में 80 माइनस एक्स आ गया। टेन थर्टी की वैल्यू ये आ गई, एच की जगह आ गया बेटा root three x, eighty minus x. क्या फाइंड करना है आपको, आओ पढ़ेंगे। Find the height of the pole, height of the pole भी निकालनी है, and the distance of the point, ये एक्स और 80 माइनस एक्स भी निकालना है। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे बेटा, 80 minus x is equals to three x, 80 is equals to four x, x की वैल्यू कितनी आ गई बेटा 20, ठीक है ना। तो देयरफॉर बी सी आ गया आपके पास 20, सी डी आ गया आपके पास 60, और हाइट ऑफ पोल क्या आ गई बेटा रूट थ्री एच था, आया ना, तो आगे बेटा 20 रूट थ्री। समझ गए हो, क्लियर है, है ना? धमाकेदार चीजें चल रही हैं कि नहीं चल रही, बोलो। चलो आगे बढ़ेंगे। From the top of the 7 metre high building, angle of depression आ गया तुम्हारा। From the top of 7 meter high building, the angle of elevation of the top of the cable tower is 60 degree and the angle of depression of its foot is 45 degree. ये केबल टावर है और एक टावर है, कुछ भी है, बिल्डिंग है, 7 मीटर हाई बिल्डिंग है। इसके टॉप से इसके टॉप पर जो एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है वो कितना डिग्री था बेटा, 60 डिग्री था। और इसके टॉप से इसके फुट पर जो एंगल ऑफ डिप्रेशन बन रहा है वो कितना बेटा, 45। ये 45 है तो ये भी कितना हो जाएगा, 45। ध्यान देखो, ये 7 मीटर हाई है, इसके टॉप से उस टावर के टॉप पर जो एंगल ऑफ एलिवेशन ऊपर तो देख रहा है वो कितना आया, 60 डिग्री। इसके टॉप से इसके बॉटम पर, इसके टॉप से इसके बॉटम पर एंगल ऑफ डिप्रेशन बन रहा है 45। ये 7 है, ये 7 है, ठीक है जी। ये आ गया एच, इसको ले लेते हैं एक्स, तो ये भी हो जाएगा प्यारे बच्चों एक्स। अब आपके सामने कितने ट्रायंगल दिखाई दे रहे हैं, एक तो मुझे दिख रहा है एबीसी। अच्छा ये और ये दोनों ट्रायंगल तो सेम ही है बेटा, चाहे आप एबीसी पे काम कर लो चाहे आप एडीसी पे काम कर लो, बात एक ही है। हम हम काम करेंगे इस वाले पर और इस वाले पर, एक ही बात है। In triangle ABC, in triangle ABC ये आया बेटा tan 45, seven by x, one, seven by x, x is equals to क्या आ गया 7। ठीक है जी, एक्स की वैल्यू तुरंत आ गई, ऊपर वाले ट्रायंगल में लगा लो, हो गया यार क्वेश्चन। इन ट्रायंगल एडीई क्या लगाया बेटा, टेन सिक्सटी, क्या आ गया एच अपॉन में एक्स, क्या आ गया एच अपॉन में एक्स आ गया। टेन सिक्सटी की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, रूट थ्री, एच तो एच है, ये भी कितना है 7, तो एच आ गया बेटा सेवन रूट थ्री। अब आप मुझे बताओ हमें क्या निकालना है, हाइट ऑफ टावर, टावर की हाइट निकालनी है, हाइट ऑफ टावर वो कैसे आएगी बेटा? वो पूरी आ जाएगी एच प्लस सेवन, और एच कितना निकाला था आप लोगों ने? Seven root three plus seven, seven common ले लेंगे, रूट थ्री प्लस वन, ये हमारा आंसर हो जाएगा। समझ में आई बात? क्लियर है? चलें आगे, बेहतरीन क्वेश्चन लेकर आया हूं मैं। ठीक है जी। As observed from the 75 metre high light house, एक लाइट हाउस है जो कि 75 मीटर हाई है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी एनसीईआरटी के चल रहे हैं, ऑलमोस्ट एनसीईआरटी के अभी फिलहाल, अभी और आएंगे अभी बढ़िया वाले क्वेश्चन में, ये भी बढ़िया है यार। Light house from the sea level, the angle of depression of the two ships are 30 degree and 45 degree if one ship is exactly behind the other. ये दो शिप्स हैं, यहां से एंगल ऑफ डिप्रेशन ये दिखाना पड़ेगा आपको, पढ़ रहे हैं कितने, 30 एंड 45, तो ये वाला पास वाला 45 होगा, दूर वाला 30 होगा। ठीक है जी, आपको distance between the two ships निकालना है, आपको निकालना है प्यारे बच्चों एक्स, लेकिन ये दहेज में आया है, ये भी आएगा। ठीक है ना, बात समझ में आ गई। चलो जी, ट्रायंगल की नेमिंग दे दें अगर हम, नेमिंग इंपॉर्टेंट है, कैसे बताओगे कौन से ट्रायंगल में काम कर रहा हूं मैं। In triangle A B C, in triangle A B C, ये आया प्यारे बच्चों tan 45, tan 45 क्या लगाया बेटा, 75 बाय वाई। tan 45 की वैल्यू याद हो गई होगी ना, सबसे आसान है याद रखनी, वो है 1। tan की तीन वैल्यू याद रख लो, ये चैप्टर 80% खत्म हो जाता है, tan 60, tan 30 और tan 45, 80% चैप्टर कंप्लीट हो रहा है आपका। तो ये y कितना आ गया बेटा आपका 75, y कितना आ गया 75। अब आप लगाओगे A B D, in triangle A B D, ये आया tan 30, 75 अपॉन में x plus y, tan 30 की वैल्यू 1 by root three, x plus y, ये इधर आ गया x plus y is equals to 75 root three. X कितना है बेटा हमारा पता नहीं, y कितना है बेटा हमारा 75, 75 रूट थ्री, x की वैल्यू आ गई। ठीक है जी, 75 कॉमन ले लें, रूट थ्री फाइव मीटर। क्लियर है बेटा? ओके, हमें x निकालना था, डिस्टेंस बिटवीन टू शिप्स वो आ चुका है हमारा। अगर आपको रूट थ्री पसंद नहीं आ रहा तो आप पुट कर सकते हो। चलो बेटा आगे बढ़ेंगे, ये भी क्वेश्चन बहुत अच्छा है और समझना फिगर कैसे बनेगी। A man standing on the deck of a ship which is 10 meter above the water level. तो पहले पानी का लेवल बना लेते हैं। शिप जो होती है वो थोड़ी सी ऊपर होती है पानी से, बिल्कुल मतलब लगकर होना चलेगी, थोड़ी सी तो ऊपर होगी होगी। वो टाइटैनिक वाला देखा होगा ना, वाटर लेवल से तो ऊपर ही था। ठीक है जी, यहाँ पर आता है बेटा, ये क्या है हमारा, एक क्लिफ है यानी एक हिल है। A man standing on the deck of a ship which is 10 meter above the water level observe the angle of elevation of the top of the hill as 60 degree. ये इसको देख रहा है, एंगल ऑफ एलिवेशन कितना है बेटा, 60 डिग्री, ये आ गया 10 मीटर्स। ठीक है जी, and the angle of depression of the base of the hill as 30 degree, और इसके बेस पर जो एंगल ऑफ डिप्रेशन बना रहा है वो कितना बना रहा है बेटा हमारा 30 डिग्री। ये कितना आ गया 30। अब पानी की जरूरत खत्म हो गई है, पानी को हम कर सकते हैं गायब। ठीक है, चलें आगे, डन है बेटा, क्लियर। तो ये आ गया A B C D E, same वही फिगर थी जैसे भी बनाई थी बेटा। ये आ गया एच, हाँ है ना, ये आ गया हमारा एक्स और ये भी आ गया हमारा एक्स। ये देखो अभी अभी सेम क्वेश्चन किया हमने, ये रहा, बिल्कुल सेम है। तो ये आपका रहेगा होमवर्क। कमेंट सेक्शन में बताएँगे कि what is the height of the hill. Height of the hill में 10 भी मत भूलना जोड़ना, 10 भी जुड़ेगा, 10 प्लस एच होगा। कमेंट में बताओ कि हाइट ऑफ हिल क्या होने वाली है। गॉट it, चले आगे। चलो, ये ब्यूटीफुल फिगर एनसीईआरटी में नहीं दी हुई, बाकी सारी फिगर एनसीईआरटी में मिल जाएँगी आपको, ये फिगर एनसीईआरटी में नहीं मिलेगी। वो क्या कह रहा है, a boy is standing on the ground and flying a kite with 100 metre of string at an angle of elevation of theta, uh, 30 degree. Okay, चलो, तो एक काइट उड़ा रहा है, ठीक है जी, flying a kite with 100 metre string. तो ये जो स्ट्रिंग है वो 100 मीटर की है और एंगल ऑफ एलिवेशन है काइट का ये, ठीक है जी। Another boy standing on the roof of a 20 metre high building and is flying his kite at an angle of elevation 45 degree. Both the boys are on the opposite side, मतलब जो दूसरा लड़का है वो यहाँ नहीं है, वो अपोजिट साइड पर है और वो भी पतंग उड़ा रहा है। ये 20 मीटर हाइट पर है। इंपॉर्टेंट लाइन आ गई, ठीक है जी। Find the length of the string that the second boy must have so that the two kites meet. ये इसका मांझा कितना लंबा होना चाहिए, क्या लेंथ का होना चाहिए कि ताकि दो पतंगे आपस में मिल जाए। ठीक है जी, दो पतंगे आपस में मिल जाए। चलो जी, तो हमें इसकी हाइट निकालनी है। अच्छा आप देखो, ये 20 है तो बच्चों ये भी 20 है, ये एच हो गया है, ये एक्स ले लेते हैं, ठीक है जी। अच्छा मैं बताऊँ, इन सब चीज़ों की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, ठीक है ना। अब जो जो चीज़ की जरूरत पड़ेगी उसी को आप क्लियर रखो, वरना बाकी सारी चीज़ें हटा दो। ध्यान से देखना, ये ए है, बी है, सी है, डी है, ई है, एफ है। सबसे पहले अगर बात करें तो इस ट्रायंगल में कर सकते हैं हम लोग, परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेन्यूज, साइन लग जाएगा यहाँ पर। अब हाइपोटेन्यूज की जरूरत है ना हमको, साइन 30 की वैल्यू आ गई H plus twenty by hundred, वन बाई टू आ गया, h plus twenty by hundred, ये आ गया hundred is equals to two h plus forty. इधर आ जाएगा बेटा कितना आया sixty is equals to two h, तो एच की वैल्यू आ गई हमारी थर्टी। ठीक है जी, ये कितना आ गया हमारा थर्टी। अब इस ट्राइंगल के अंदर जो ये एंगल बना रहा है ये फोर्टी फाइव डिग्री का बना रहा है, तो ये और ये परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज, यहां पर भी क्या लग जाएगा बेटा हमारा साइन फोर्टी फाइव। एक बार ये कमेंट करके ये बताओ, अच्छा ये भी एच ले लिया, ये भी एक्स ले लिया, इसको एक्स ले लो। हाँ जी, कमेंट करके ये बताओ कि अब आपको ये तो समझ में आ गया ना कि किसका रिश्ता किसके साथ लेना चाहिए, कब साइन कब टैन लेना चाहिए, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है। और क्या फिगर बनाने में कॉन्फिडेंस आया आप लोगों को अब? ठीक है जी, साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू वन बाय रूट two होती है प्यारे बच्चों, एच दे रखा है थर्टी, ये है एक्स, तो एक्स की वैल्यू आ गई थर्टी रूट टू। तो this is the length he needs कि ताकि वो दोनों पतंगे मिल जाए। बेटा आज जो मैंने क्वेश्चन रखे हैं ये उन बच्चों के लिए भी थे जो बिल्कुल नहीं जानते थे कि ये चैप्टर कैसे किया जाता है। इसका बहुत जल्द एक मैं बता रहा हूं लाइव लेक्चर होने वाला है हमारे ऐप पर, जहां पर हम बहुत, देखो वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, जो बच्चा इधर देख रहा है बच्चा वहां पर भी आके देख सकता है। बस आपको एक ऐप डाउनलोड करना है science and fun का, प्ले स्टोर और आईओएस दोनों पे अवेलेबल है। ये लेवल बहुत बेसिक था, आज जो मैं लेवल आया इंपॉर्टेंट है, ये वन मार्कर क्वेश्चन बनता है, इसमें से बनेगा, देख लेना आप, ये भी कोई बड़ी बात नहीं है कोई केस स्टडी इसी से बन के आ जाए। लेकिन अभी जैसे मैं अगले दो क्वेश्चन कराऊंगा वो तो कई बार केस स्टडी में आए, कईयों के प्री बोर्ड में आए, लेकिन इससे जो ऊपर का लेवल है वो अल्फा बीटा वाले क्वेश्चन जो हो गए, वो क्लाउड की इमेज वाला जो क्वेश्चन हो गया, ठीक है जी, एक माउंटेन वाला क्वेश्चन है, एक एग्जाम्पलर के अंदर बलून वाला क्वेश्चन है, वो जो क्वेश्चन है ना वो बड़े थोड़े से ऊपर लेवल के हैं। तो उनके लिए आपको ऐप पर आकर लाइव क्लासेस लेनी है। Trigonometry का बहुत जल्द वहां पर लाइव होगा, पूरा शेड्यूल आपको वहां मिल जाएगा कि मैथ्स के लेक्चर्स कब होते हैं, Science, इंग्लिश, एसएसटी के लेक्चर्स कब होते हैं, लाइव लेक्चर होते हैं ऑफलाइन सेंटर्स के साथ, तो मतलब अलग ही फीलिंग है। तो ये क्वेश्चन वहां पर भी उठाएंगे आपके साथ, ये ध्यान रखना, बेसिक से ऊपर वाले क्वेश्चन हाई लेवल वहां पर आएंगे, ठीक है जी। तो इनकी तब तक आप प्रैक्टिस करो, एब्जॉर्प्शन करो, आप क्या समझे। चलो क्या कह रहा है, ये हमारी एनसीईआरटी का धमाकेदार क्वेश्चन है, one of the most important question of NCERT, speed से रिलेटेड है। अगला क्वेश्चन भी मैं स्पीड से रिलेटेड लाया हूं, तो ये दो क्वेश्चन लगातार देखने धमाकेदार। A straight highway leads to the foot of the tower. A straight highway leads to the foot of the tower. ठीक है जी। A man standing at the top of the tower observes a car at an angle of depression of 30 degree. ऊपर से वो एक गाड़ी को देख रहा है at an angle of depression of 30 degree. ठीक है बेटा, which is approaching to the foot of the tower with the uniform speed. छह सेकंड बाद जब वो यहां से यहां पहुंच गया, छह सेकंड बाद एंगल ऑफ डिप्रेशन हो जाता है 60 डिग्री का। लेकिन टाइम कितना लगा बेटा? छह सेकंड, सिक्स सेकंड। ठीक है जी। अब लेट करेंगे हम Let speed be x metre per second. Speed क्या कर ली लेट बेटा, x मीटर पर सेकेंड। तो स्पीड हो गई प्यारे बच्चों x मीटर पर सेकेंड। तो आप मुझे बताओ यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी हो गई, डिस्टेंस। देखो डिस्टेंस का फॉर्मूला होता है speed into time, we all know that. तो कितना हो गया, सिक्स एक्स हो गया। कितना हो गया, six x, speed into time. इसको आप वाई मीटर्स ले लीजिए, ये हो गया बेटा हमारा एच मीटर्स। कोई भी लेंथ नहीं दे रखी, सिर्फ एंगल और टाइम और स्पीड, ठीक है जी, वो आपको निकालनी है। आपको क्या निकालनी है, फाइंड द टाइम कि यहाँ से लेके यहाँ तक कितना टाइम लगेगा, आपको ये बताना है, ठीक है जी। छोटे ट्रायंगल पे काम करेंगे, tan 60 लगेगा, हाइपोटेनस का कोई रोल नहीं है, एच अपॉन में वाई, रूट थ्री वाई इधर आ जाएगा, एच की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है जी। फिर यहाँ पर आया tan 30, एच अपॉन में six x plus y, six x plus y, tan thirty one by root three h, अच्छा एच की वैल्यू यहीं पर रिप्लेस कर देते हैं, एक स्टेप बच जाएगा हमारा। हाँ जी, एच की वैल्यू क्या है, under root three y, six x plus y. ध्यान समझना आप, ये आया थ्री वाई, उधर चला जाएगा, ये हो गया बेटा टू वाई, वाई की वैल्यू कितनी आ गई बेटा मेरी थ्री एक्स। तो वाई का डिस्टेंस आ गया थ्री एक्स, डिस्टेंस आ गया बेटा थ्री एक्स, स्पीड है हमारे पास एक्स, तो टाइम कितना लग जाएगा बेटा तीन सेकेंड। टाइम कितना लग जाएगा, तीन सेकेंड। क्लियर है, डन है, आगे बढ़े, चले आगे, चलो ये तीन सेकंड में वहाँ पहुँच जाएगा। अब एक क्वेश्चन आता है जिसके अंदर आपको स्पीड निकालनी होती है, आइए ये भी इंपॉर्टेंट है। An aeroplane flying horizontally one kilometre above the ground. एक किलोमीटर का मतलब होता है बेटा हजार metre above the ground, and observes at an angle of elevation of 60 degree. नीचे से हम उसको देख रहे थे 60 डिग्री पर। आफ्टर 20 सेकेंड्स द एंगल, ये आगे गया, एंगल ऑफ एलिवेशन जो था वो चेंज होकर कितना हो गया था 30 डिग्री। कितने टाइम बाद, टाइम कितना दिया हुआ बेटा 20 सेकेंड्स, ठीक है जी, कितना दिया हुआ है 20 seconds. Find the speed of the aeroplane in kilometre per hour. तो स्पीड को आप लेट कर लो एक्स किलोमीटर पर आवर, ठीक है जी, स्पीड को आप लेट कर लो किलोमीटर पर आवर। तो हम, हम जो यहाँ पर मीटर ले रहे थे इसको मीटर में कन्वर्ट छोड़ देते हैं, इसको किलोमीटर में ही रहने देते हैं क्योंकि सब कुछ किलोमीटर में ही बताना है। तो वन किलोमीटर, ये भी कितना हो गया बेटा वन किलोमीटर। ये ले लेते हैं हम वाई। अच्छा मैं बताऊँ दूरी कितनी होगी बेटा, किलोमीटर पर आर है। अच्छा तो ऐसा करो, वो तो बाद में चेंज हो जाएगी। ऐसा भी तो कर सकते हो ना, अभी आप मीटर पर सेकंड निकाल लो, फिर किलोमीटर पर आवर में चेंज कर लोगे तो आप, क्योंकि टाइम भी सेकंड में क्या क्या बदलोगे। तो जो अपना कन्वीनियंस हो वो ले लो, अपना जो कन्वीनियंस हो वो ले लो, मीटर पर सेकंड ले लो। ये कितना बेटा हजार मीटर है, ये भी कितना बेटा हजार मीटर है, ये ट्वेंटी सेकंड हो गया तो ये ट्वेंटी एक्स हो गया, ये क्या हो गया ट्वेंटी एक्स हो गया। अब छोटे ट्रायंगल पे काम कर लो, टेन सिक्सटी हजार अपॉन में वाई, ये है बेटा रूट थ्री, हजार अपॉन में वाई, वाई की वैल्यू आ गई हजार बाय रूट तीन, ठीक है जी। फिर बड़े ट्रायंगल पे काम कर लो, tan thirty is equals to हजार अपॉन में y plus twenty x, one by root three, हजार वाई की वैल्यू क्या है, वाई की वैल्यू एक हजार बाय रूट तीन, और ये क्या है बेटा हमारा ट्वेंटी एक्स, ठीक है जी। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई या एलसीएम दे दो या क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, एक हजार बाय रूट तीन, twenty x is equals to एक हजार रूट तीन, ठीक है बेटा। इसके बाद इसको वहां भेज दो, twenty x is equals to one thousand root three minus thousand by root three, twenty x is equals to three thousand minus thousand by root three, यह आया टू थाउजेंड। कैलकुलेशन है यार, कोई भी कर लेगा। ये कट जाएगा, हंड्रेड आ गया, तो x की वैल्यू आ गई hundred by root three metre per second. आपको इसको किलोमीटर में करना है तो थाउजेंड से डिवाइड, सेकंड में करना है छत्तीस सौ से मल्टीप्लाई, ये हो जाएगा आपका, ठीक है जी, डन है। स्पीड भी आ गई, तो स्पीड निकालना कोई मुश्किल काम नहीं, उसके बाद लेट कर लो वही आ जाएगी, गॉट इट है, ठीक है जी। आगे बढ़े, आगे कुछ नहीं है आज के लिए, जितना पढ़ाया उतना आपको एब्जॉर्ब करना है। अच्छे धमाकेदार क्वेश्चन लाइव लेक्चर्स में भी होंगे, यहाँ भी आ सकते हैं। जुड़े रहना है चैनल्स के साथ, ऐप डाउनलोड कर लो, इसका धमाकेदार असाइनमेंट वहां पर है, मजेदार असाइनमेंट मिल जाएगा विद सॉल्यूशन, तो वो भी आप कर सकते हो, बट पहले इसको एब्जॉर्ब कर लेना, ठीक है ना। केस स्टडी वगैरह सब मिल जाएगी आपको। तो मिलेंगे आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice.